Hello everyone, welcome back to my channel. So episode 10 के स्टार्टिंग में हमें दिखाया जाता है कि सुबह होता है और जब मी उठ कर आती है तो वो जीन से बोलती है कि मेरा सर बहुत तेज़ दर्द हो रहा है, तुमने कल रात कैसी वाइन मुझे पिलाई थी, लगता है वो एक फेक वाइन थी। तो जीन उसे बोलता है कि फेक वाइन उसकी एक सीप भी बहुत महंगी है और तुम उसे फेक वाइन बोल रही हो। उसके बाद वो मी को बोलता है मैंने हम लोगों के कॉन्ट्रैक्ट पेपर में कुछ न्यू रूल्स ऐड किए हैं, जाओ जाकर देख लो। उसके बाद वो कॉन्ट्रैक्ट पेपर के रूल्स पढ़ती है जिसमें ये लिखा होता है कि मी जीन के अलावा किसी के भी साथ बैठकर ड्रिंक नहीं कर सकती। तो यहाँ पर वो उससे पूछती है बट ऐसा क्यों, क्या मैंने कल रात को ज़्यादा ही पी ली थी? तो जीन उसे बोलता है कि देखो तुमने मेरे साथ क्या किया, तुमने मुझे मारा भी है कल रात को। उसके बाद मी बोलती है अच्छा ऐसा क्या, तो ठीक है मैं तुमसे प्रॉमिस करती हूँ इस कॉन्ट्रैक्ट पेपर के रूल्स को फॉलो करूंगी। तो उसके बाद जीन उसे बोलता है कि तब से तुम मुझे मेरे नाम से ही बुला रही हो, कल रात तुमने जो वाइन पी ली थी उसके बाद लगता है तुम ज़्यादा ही बोलने लगी हो। तो यहाँ पर मी बोलती है कि हाँ अब से ये मी बदल चुकी है, अब मैं एक न्यू मी हूँ, अब मैं पहले वाली भोली भाली मी नहीं रही जिसे सब कोई बुली करते थे और वो चुपचाप सुनती रहती थी। और ये बोल के वो बहुत खुश हो जाती है। उसके बाद वो बोलती है और साथ ही साथ मैं तुम्हारे पार्टनर भी हूँ, मैं तुम्हारे साथ अपनी लाइफ में बहुत आगे बढ़ना चाहती हूँ, अब से मैं अपने करियर पर फोकस करूंगी और मैं एक स्ट्रांग वुमेन बनकर दिखाऊंगी। उसके बाद वो इस स्ट्रांग मी को हर्ट भी नहीं कर सकते। जीन उसे बोलता है ये तो बहुत अच्छी बात है, तब तो मुझे तुम पे गर्व है। उसके बाद वो उस कॉन्ट्रैक्ट पेपर पर साइन कर देती है और उसे बोलती है कल तुमने मेरी हेल्प की उसके लिए thank you, वैसे तो तुम बाहर से बहुत रूड दिखते हो बट अंदर से तुम बहुत ही सॉफ्ट इंसान हो। तो जीन उसे बोलता है अब जल्दी से फ्रेश हो जाओ, हमें ऑफिस के लिए निकलना है, अगर तुम लेट करोगी तो मैं तुम्हें यहीं छोड़कर चला जाऊंगा। तो यहाँ पर मी बहुत खुश हो जाती है और बोलती है कि क्या हम लोग साथ में ऑफिस जाएंगे। उसके बाद हमें यह दिखाया जाता है कि मी जैसे ही ऑफिस आती है सभी कोई उसे बहुत अच्छे से रिस्पेक्ट करते हैं और मैडम मैडम बोलकर उससे बातें करते हैं। तो मी उन्हें बोलती है कि प्लीज़ मुझे मैडम मत बोलो, तुम लोग मेरे नाम से ही मुझे बुला सकते हो। उसके बाद मी की टीममेट उसे बोलती है कि वैसे तुम इतनी जल्दी काम पर क्यों आ गई, कल ही तो तुम्हारा एंगेजमेंट हुआ था ना, तो तुम्हें थोड़ा दिन आराम करना चाहिए था। उसके बाद उसकी दूसरी टीममेट बोलती है कि हाँ ये सही कह रही है, अब तो तुम हम-, हमारे बॉस की होने वाली वाइफ हो, तो तुम्हें ऑफिस के रूल्स फॉलो करने की क्या ज़रूरत। तो मी उसे बोलती है कि नहीं ऐसा कुछ नहीं है, मैं भी ऑफिस की ही मेंबर हूँ तो मुझे भी इस ऑफिस के सारे रूल्स मानने पड़ेंगे। उसके बाद यहाँ पर मी अपने सुपरवाइजर को बोलती है कि मेरे पास कुछ काम नहीं है, क्या आपके पास कोई काम है जो मैं कर सकती हूँ। तो यहाँ पर मी का सुपरवाइजर उसे एक पेपर देता है और बोलता है कि इसमें जितने भी हमारे न्यू क्लाइंट बने हैं उन सब की लिस्ट है, तो आप इसे सॉर्ट आउट करके हमें दे देना। तो मी खुश हो जाती है कि चलो उसे कुछ तो काम करने को मिला। उसके बाद हमें यहाँ दिखाया जाता है कि मी की मैनेजर आती है और सभी कोई को बोलती है कि नेक्स्ट वीक से न्यू स्पोक्स पर्सन का चुनाव होने वाला है, तो हमारे टीम से कौन स्पोक्स पर्सन बनना चाहता है और कौन फ्री है मुझे बता दो। तभी मी बहुत खुश होकर अपना हाथ उठाती है। उसके बाद यहाँ पर मी की टीममेट बोलती है, मैं बहुत ज़्यादा बिजी हूँ, नेक्स्ट सीज़न के लिए कुछ डिज़ाइन आने वाले हैं तो उसमें मैं काम कर रही हूँ। और ऐसे करके सभी लोग बोलते हैं कि हम लोग बिजी है। तभी मी फिर से अपना हाथ उठाती है, बट मी की मैनेजर उसे इग्नोर करती है। वो सोचती है कि वो तो इस कंपनी के बॉस की वाइफ है तो उसे वो कैसे काम दे सकती है, इसलिए वो उसे इग्नोर करती है। लेकिन तभी मी खड़े होकर बोलती है कि क्या मैं स्पोक्स पर्सन के लिए ट्राई कर सकती हूँ क्योंकि मैं फ्री हूँ। तो मी की मैनेजर बोलती है कि नहीं नहीं, मैं तुम्हें कैसे काम दे सकती हूँ। तो मी उसे बोलती है कि मैं ये काम कर सकती हूँ। तो मी की मैनेजर बोलती है कि ठीक है, तुम थोड़ा सा देख लेना, काम बहुत ज़्यादा होगा इस वीक, इस डॉक्यूमेंट में सारे लिस्ट है, इसमें से देखकर तुम काम कर लेना। उसके बाद यहाँ पर मी की टीममेट बोलती है कि तुम्हें कोई प्रॉब्लम हो तो मुझे कॉल कर सकती हो, वैसे तो मैं थोड़ी सी बिजी हूँ बट मैं तुम्हारे काम में हेल्प कर सकती हूँ। उसके बाद यहाँ पर मी की टीममेट लोग वॉशरूम में आकर मी के बारे में बातें करती है कि मी तो अब प्रेसिडेंट की होने वाली वाइफ है, उसे तो अपनी लाइफ एंजॉय करनी चाहिए, वो क्या काम के पीछे पड़ी हुई है, आखिर वो चाहती क्या है। तो उसकी जो दूसरी फ्रेंड रहती है वो बोलती है अभी वो प्रेसिडेंट की फियांसे है तो अभी उसे वाइफ बनने के लिए अपने आप को थोड़ा और प्रूफ करना होगा, अगर वो बस एक नॉर्मल लड़की बनकर रह जाएगी तो एक ना एक दिन उसे ज़रूर यहाँ से रिप्लेस कर दिया जाएगा। और प्रेसिडेंट तो इतने हैंडसम और गुड लुकिंग है, उनके लिए तो इतनी सारी लड़कियां हैं बाहर जो गुड लुकिंग भी है और साथ ही साथ उन लड़कियों के पास बहुत पावर भी है। मुझे तो लगा था प्रेसिडेंट की जो मिस्ट्रेस होगी वो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल होगी और साथ ही साथ सुंदर भी होगी, बट मैंने ये एक्सपेक्ट नहीं किया था कि प्रेसिडेंट को एक नॉर्मल ग्रेजुएट लड़की पसंद आएगी। तो दूसरी लड़की बोलती है हाँ मी तो एक बहुत ही नॉर्मल सी साधारण सी लड़की है, वो रिच लड़कों को अट्रैक्ट करने के अलावा कर ही क्या सकती है। उसके बाद वो लोग बोलती है मी कुछ ज़्यादा ही शो ऑफ भी करती है। उसके बाद वो लोग चली जाती है। तभी उस वॉशरूम में मी भी रहती है और मी अपने बारे में जितनी भी चुगलियाँ हुई रहती है वो सारी बातें वो सुन लेती है और वो गुस्सा हो जाती है और बोलती है कि ये लोग अपने आप को समझती क्या है। उसके बाद वो बोलती है कि वैसे भी अब तो मैं प्रेसिडेंट की होने वाली वाइफ हूँ तो अब मुझे दिखाना होगा इन्हें कि मैं कौन हूँ। और फिर वो अपने आप को आईने में देख के बोलती है और वैसे भी मैं तो बहुत सुंदर भी हूँ, अब मैं इन्हें बताती हूँ। उसके बाद हमें यहाँ पे दिखाया जाता है कि मी ऑफिस में बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क करती है अपने आप को प्रूव करने के लिए और वो रात रात भर भी काम करती है और जिन ये सब कुछ देखता है कि वो कितना हार्ड वर्क कर रही है। उसके बाद यहाँ पर वो जिन को मैसेज करती है और बोलती है आज मैं शायद घर नहीं आ पाऊंगी क्योंकि मुझे बहुत सारा काम है, तो मैं भी मैं आज ऑफिस में ही रहूँ। तो यहाँ पर जिन मी का वेट कर रहा होता है और वेट करते करते वो सो जाता है। उसके बाद वो जैसे ही सुबह उठता है वो मी का मैसेज देखता है और उसका मैसेज देखकर वो बहुत गुस्सा हो जाता है और बोलता है कि ओवर टाइम करने के चक्कर में तुम कल रात घर भी नहीं आई, अब मैं तुम्हें बताता हूँ। और फिर सीन यहाँ पर खत्म हो जाता है। सो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मैं जल्दी इसका न्यू एपिसोड लेकर के आऊँगी, तो उसके लिए वेट करिएगा। सो फ्रेंड्स, आज के लिए बाय बाय, मिलते हैं फिर से एक न्यू वीडियो के साथ।